नमस्कार, जय माता दी। मैं हूं आपकी अपनी Life Designer Acharaya Jeetu Singh। कौन से ऐसे ग्रह हैं जो महिलाओं को भी परेशान करते हैं? भाई अक्सर देखा होगा कि हर कोई परेशान रहता है ज़्यादा ज़्यादा ग्रहों के चलते, यानी उनकी भूमिका के चलते, या तो फिर उनके रेट्रो होने पर, उनके पाप कर्तरी पर होने पर। बट कुछ ग्रह ऐसे हैं जो महिलाओं को ज़्यादा परेशान करते हैं। उनमें से भी अगर हम बात करते हैं तो मेन शुक्र आता है। भाई शुक्र वैसे तो महिलाओं के कारक ही कहे जाते हैं, तो फिर उन्हें परेशान क्यों करते हैं? ऐसी कौन सी अवस्था होती है जिसकी वजह से महिलाओं को शुक्र ज्यादा परेशान करते हैं? अक्सर ज्यादा कहा गया है कि पुरुष की kundali me शुक्र की स्थिति ज्यादा अच्छी होनी चाहिए और महिलाओं की कंडीशन में गुरु की कंडीशन जो स्थिति है वो ज्यादा अच्छी होनी चाहिए। बट जब हम समझ में ये बात करने लगे हैं कि शुक्र महिलाओं को ज्यादा परेशान करते हैं, तो इसके पीछे क्या लॉजिक है, जल्दी बात करेंगे। फिर आती है बात दूसरी, चंद्रमा। चंद्रमा भी महिलाओं के कारक कहे जाते हैं, माता के कारक कहे जाते हैं, छोटे बच्चों के कारक कहे जाते हैं। फिर वो महिलाओं को इतना क्यों सताते हैं, क्यों परेशान करते हैं? क्या ऐसी सिचुएशन बनती है कि चंद्रमा के चलते भी महिलाओं को ज्यादा तकलीफ, ज्यादा परेशानी, ज्यादा कष्ट उठाने पड़ते हैं? तीसरे ग्रह आते हैं मंगल ग्रह, जो कि बड़े सैनिक प्रवृत्ति के ग्रह हैं, और ऐसे में फिर महिलाओं को क्यों ज्यादा सताते हैं? ऐसी क्या कंडीशन होती है कि महिलाओं को ज्यादा तकलीफ देते हैं? चलिए एक एक करके हम नजर उठाते हैं और बताते हैं आपको कि कौन से ग्रह है जो आपको महिलाओं को खास करके ध्यान रखना है, आपकी kundali में सही होने चाहिए। चाहे उसका कंसर्न आपके माइंड से हो, चाहे इमोशंस से हो, चाहे आपकी फिजिकल हेल्थ से हो, चाहे आपकी खुशियों के साथ हो, या फिर आपकी खूबसूरती के साथ हो। पहली बात चंद्रमा की बात कर लेते हैं। चंद्रमा आपके मन के कारक कहे जाते हैं, सबके मन के कारक कहे जाते हैं, लेकिन महिलाओं के कारक भी कहे जाते हैं चंद्रमा। फिर उसके बाद इमोशंस के लॉर्ड कहे जाते हैं, आपकी खूबसूरती के लॉर्ड भी कहे जाते हैं। चंद्रमा जिनकी kundali में बहुत अच्छी लग्नेश या लग्न में स्थित होता है तो वो वैसे ही महिलाएं बड़ी खूबसूरत देखने में आती है। लेकिन चंद्रमा आपको सताते कैसे हैं? चंद्रमा मूवमेंट के कारक भी कहे जाते हैं, तो आपको क्यों तकलीफ दे रहे हैं? चंद्रमा आपकी हेल्थ के कारक भी कहे जाते हैं। चंद्रमा में बल होना महिलाओं की kundali में ज्यादा जरूरी होता है। मासिक धर्म में, यानी जब उनके पीरियड्स का टाइम होता है, अगर चंद्रमा क्षीण स्थिति में है तो उन्हें बहुत ज्यादा तकलीफ का सामना करना पड़ता है, उन्हें बहुत ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता है, उन्हें मेंटली डिप्रेशन की ओर ले जाता है चंद्रमा। चंद्रमा अगर आप लोगों की स्थिति में ज्यादा अच्छा नहीं होता है तो आप मानसिक स्थिति के घेरे में जल्दी आते हैं।
जल्दी जल्दी आपका मूड का फ्लक्चुएट होना, जल्दी जल्दी आपको डिसीजन मेकर हो जाना, कुछ भी सोच लेना, कुछ भी कर देना, किसी और भी चल देना, ये सारी सारी चीज़ें चंद्रमा पर निर्धारित करती हैं। दूसरी बात कि चंद्रमा आपके इमोशंस हैं। ज़रा सी प्रॉब्लम होती है चंद्रमा की तो आपके साथ इमोशंस के साथ खिलवाड़ हो जाता है। तो ऐसे में भी आपने अपनी kundali me चंद्रमा की स्थिति को हमेशा देखते रहना है, हमेशा आपने नोट रखना है कि चंद्रमा ना तो पाप कर्तरी में होना चाहिए और ना ही वो मैलेफिक प्लेनेट के एस्पेक्ट में, यानी पापी ग्रहों के एस्पेक्ट में होना चाहिए। चंद्रमा हमेशा अच्छी डिग्री में ही रहना चाहिए, क्योंकि चंद्रमा में अगर बल रहेगा तो चंद्रमा आपको कभी भी डीमोरलाइज नहीं होने देगा। 6 8 12 में चंद्रमा आपको परेशान कर सकता है अगर वो अच्छी कंडीशन का नहीं है या फिर डिग्री में क्षतिग्रस्त है। तो ध्यान रखने की जरूरत है, सबसे पहले अपनी kundali का चंद्रमा स्ट्रॉन्ग कर लीजिए। फिर आती है बात दूसरे ग्रह की तरफ बढ़ते हैं, मंगल ग्रह। मंगल ब्लड के कारक कहे जाते हैं और आपकी स्ट्रांगनेस के कारक भी कहे जाते हैं। और स्ट्रांगनेस के चलते चलते जब भी हम बात करते हैं कि आपको स्ट्रांग होना, लेकिन आपकी kundali में क्या सिचुएशन स्ट्रांग की है। चंद्रमा अगर आपके 6 8 12 में संबंध बना रहा है तो आपके लिए अच्छी एक सिचुएशन पैदा करता है, लेकिन चंद्रमा आपके लग्न के साथ संबंध बना रहा है, मैलेफिक प्लेनेट के साथ संबंध बना रहा है और आपकी ओवरी के साथ संबंध बना रहा है, तो कहीं ना कहीं आपको मासिक धर्म में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। पीरियड्स में आपको एक्सेस ऑफ ब्लीडिंग होती है, आपको कंट्रोलिंग से बाहर का पेन, दर्द, तकलीफ रहती है और जिसके चलते कहीं ना कहीं आपकी हेल्थ फ्लक्चुएट होने लगती है। तो कुल मिलाकर के जब हम मंगल की भी बात करते हैं तो आपकी kundali में मंगल की स्थिति भी बहुत ही स्ट्रांग होनी चाहिए। मंगल हमेशा अच्छी कंडीशन में होना चाहिए। मकर का मंगल बहुत अच्छा माना जाता है, आपके लिए अच्छी सिचुएशन पैदा कर-, करता है और मंगल स्वराशि का बहुत अच्छा होगा, लेकिन वहाँ पे एक सिचुएशन को समझने की ज़रूरत है, मंगल पीड़ित आपकी kundali में नहीं होना चाहिए और टोटल मैलेफिक प्लैनेट्स के साथ उसके कॉम्बिनेशन ज़्यादा नहीं बनने चाहिए और चंद्रमा के साथ भी मंगल की युति नहीं होनी चाहिए, जहां आपकी क्षतिग्रस्त युति की बात कर रहे हैं, क्योंकि अगर चंद्रमा भी आपका पीड़ित है, मंगल भी पीड़ित है, तो आपको ज्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। अब आते हैं बात वीनस यानी शुक्र की, जो स्वयं महिलाओं के कारक कहे जाते हैं।
तो वो आपकी kundali में किस तरीके की भूमिका निभाते हैं तो अच्छे रहते हैं, किस तरीके की भूमिका निभाते हैं तो यहाँ खराब स्थिति पैदा करते हैं। शुक्र अगर नीच के हैं, शुक्र अगर नीच के हैं, शुक्र अगर डिग्री वाइज कमजोर है, शुक्र अगर पाप कर्तरी में है या शुक्र अगर पाप ग्रहों से युत है, तो यकीन मानिए आपकी रेपुटेशन नहीं बढ़ने देते। सामने वाला आपके प्रति एकदम गलत विचार कर लेता है, सामने वाला व्यक्ति आपको लांछन लगा सकता है, सामने वाले व्यक्ति की नज़र में आपकी इज्जत नहीं होती है, सामने वाले व्यक्ति आपको बहुत ही टेकन फॉर ग्रांटेड ले सकते हैं, सामने वाले व्यक्ति आपको हैरेसमेंट करने की कोशिश कर सकते हैं। तो ऐसे में शुक्र की भूमिका, जो कि खुशियों के लॉर्ड भी कहे जाते हैं, आपकी हैप्पीनेस के लॉर्ड कहे जाते हैं, आपके स्वयं महिलाओं के कारक कहे जाते हैं, शुक्र आपकी kundali में बहुत सही कंडीशन में होने चाहिए। शुक्र में बल जरूर होना चाहिए, शुक्र उच्च के होने चाहिए, शुक्र पाप ग्रहों से युक्त नहीं होने चाहिए, शुक्र 6 8 12 के साथ संबंध नहीं बनाते हुए होने चाहिए, शुक्र हमेशा बहुत ही पॉजिटिव मूवमेंट्स के अंदर होने चाहिए। अब आपको करना क्या है, उपाय जरूर बताऊंगी मैं। चंद्रमा को स्ट्रॉन्ग करना है तो आपने हमेशा पूर्णिमा का चांद देखना शुरू कर दीजिए और साथ के साथ जितना चांदी का प्रयोग करेंगे वो आपके लिए सही होगा। मंगल का आपने सही करना है तो मंगलवार को आप दान करना शुरू कर दीजिए और साथ के साथ सुंदरकांड का पाठ सुनना शुरू कर दीजिए। शुक्र को आप स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो शुक्रवार के दिन आप माँ लक्ष्मी की आराधना कीजिए और साथ के साथ आपको इत्र का प्रयोग, परफ्यूम का प्रयोग जरूर करना चाहिए, लेकिन दूसरों को इत्र और परफ्यूम दान में नहीं देना चाहिए, गिफ्ट में नहीं देना चाहिए। जब भी हम कई बार दान देते हैं तो उसके अंदर बहुत सारी सामग्री होती है, साथ के साथ हम ये भी दे देते हैं दान, लेकिन आपने शुक्रवार को ना तो इत्र दान में करना है ना ही गिफ्ट में करना है, आप स्वयं उसका प्रयोग कर सकते हैं। तो तीनों ग्रह अगर आपकी kundali में मजबूत रहेंगे तो महिलाओं को कोई भी परेशान नहीं कर सकता, ना ग्रह परेशान करेंगे और ना ही आपके सिनेरियो के लोग। तो ऐसे में आपने तीनों ग्रहों को बल दे करके रखना है और खुद भी बलवान रहना है। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, पॉजिटिव रहिए। पॉजिटिव रहते हैं तो हर समस्या से हम दूर रहते हैं। और फिर अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा, नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर लीजिए ताकि आप तक सारी वीडियोस पहुंच जाए। जल्दी हाजिर होंगे एक अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।